हेलो एंड वेलकम मैं आपका दोस्ट एंड होस्ट मनिंदर सिंग आप देख रहे हैं समर कलास से दी सक्सेस पोइंट जिसमें आपको मैस के बेसिक कंसेप्ट करवाए जाएंगे कि किस प्रकार आप बड़ी से बड़ी संख्या को एक छोटी सी ट्रिक के द्वारा बड़ी ही वीडियो का अडवांस नोटिफिकेशन मिल्स के तो चलिए आज का जो अपना टोपिक है वो है परसेंटेज परतीशत बहुत यह अच्छा टोपिक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं परसेंटेज परतीशत बहुत ही शांदार टोपिक है इसको करने का तरीका जो है मैंने आ आपको percentage का पतावना चीए कि % है क्या तो c का मतलब होता है एक ऐसी बिनसंख्या जिसका हर सदेव क्या हो सो या इस को इस परकार से भी लिख सकते है कि % का मतलब होता है बटे में कोई चीज आना या divide के नीचे कोई चीज आना उसको क्या बोलते है percentage बोलते हैं तो चलिए आपकी screen के अंदर आपको percentage की conversion दिखाई दे रही है जैसे मैंने आपकी screen के उपर आपको सबसे पहले दिखाई दे रहा है एक, एक का मैंने लिखा है 100%, कोई भी चीज है वो अपने आप में क्या है 100% है, एक है वो अपने आप में क्या है, 100 है, ऐसी आदा है, कोई चीज एक बटा दो है वो क्या है, पचास परतीशत है वो एक्जाम के अंदर आपको पूछेगा कि पचास का पचास परतीशत कितना होता है एक तो question करने का तरीका है कि पचास को पचास पहले पचास इंटू पचास बटे सो लिख दो, और एक तरीका है पचास इंटू एक बटा दो लिख दो, आपका बड़ी ही असानी से 25 अंसर आ जाएगा तो आपको conversion, इसलिए मैंने आपकी screen के उपर आपको दिखाई दे रही है इसलिए मैंने लिखी है ताकि आपको percentage में कहीं भी दिक्कत निया है मान लीजिए उसने exam के अंदर लिख दिया किसी भी संख्या का 16 सही 2 बटा 3 परतिशक निकालना है तो इसको करने में बहुत time waste होता है exam के अंदर इसको short करने के लिए इसको क्या करना है आपको इसका भिन जो एक बटा 6 लिखा हो है वो याद होना चीए conversion याद होनी चीए अगर आपको conversion याद है तो आप बड़ी ही असानी से percentage के question कर सकते हैं तो चलिए जैसा कि आपकी screen के अंदर आपको दिखाई दे रहा हुगा एक से लेकर मैंने लगबग सारी conversion लिखी हुई है वो आप इसको देख लेना और ताकि आपको आगे आने वाले question है जो भी मैं अभी करवाऊंगा वो आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो देख लीजिए आपकी screen के अंदर आपको दिखाई दे रहा हुगे लगबग सारे मैंने conversion लिखे हुए है एक बटा 14 से लेकर last 5 बटा 6 तक लिखे हुए एक से लेकर 5 बटा 6 है last वहां तक मैंने conversion लिखी हुई है तो आपको I hope ये सारी याद हो जाए ऐसी मैं आपसे आशा करता हूँ तो अब भी अपने question स्टार्ट करते हैं कि conversion के किस प्रकार आप question में इसका use कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं question first question करते हैं इसका रुपे 432 का 6 से 2 बटा 3 परतिशक निकालना है तो इसको कहा है सबसे पहले भीन रूप में question को हल कर लेते हैं 6 से 2 बटा 3 परतिशक को ताकि आपको question जल्दी से जल्दी समय में आ जाए और जल्दी से आप question को कर पाओ तो देखिए करना कहा है सबसे पहले 6 ती है 18 और 2 20 बटा 3 देखिए नीचे भीन में हमेशा क्या आता है नीचे बटे में हमेशा हर के अंदर क्या आता है 100 आता है तो मैं यहां सीधे लिख देता हूं 100 300 ताकि question जल्दी से हो जाए देखिए क्या करना है एक जीरो से एक जीरो कार दी है देखिए कट रहा है दो बटा 30 आगया अपने पास इसको आगे भी काटते हैं तो कितना आता है एक बटा 15 आता है तो ये आगया अपना भिन रूप आगया कोस्टन को करने का जो असान रूप है देखिए अब करना कै आपको 432 को एक बटा 15 से गुना करना है तो किस परकार आपको करना है देखिए करना कै सबसे पहले 432 में 15 का भाग देंगे और जितना भी अंसर आएगा उसको एक से गुना कर देंगे देखिए करना कै देखिए 432 में 15 का भाग दे रहा हूं सबसे पहले 15 दूना 30 कितना 6 बच गया 13 उपर से पॉइंट उपर से 0 तारी तो कितना यहां लगा देंगे पॉइंट और 15 अठी 120 ये आगया आपका 432 का 6 सही 2 बटा 3 परतिशक निकालने पर अंसर देखें बहुत ही असानी से आपके सामने अंसर आगया होगा आपको लग भी रहा होगा कि इतना असान कोस्टन कैसे बन गया देखें असान तब बन गया जब इसको अपने भीन रूप में निकाल लिया देखें यदि आप 6 सही 2 बटा 3 को इसके अंदर गुना करने बैड़ते या भाग करने बैड़ते तो ये कोस्टन बहुत लंबा चला जाता आपका काफी टाइम इसमें वेस्टेज हो सकता था लेकिन जैसे ही आपने इस कोस्टन को भीन रूप में किया तो आपका कोस्टन बड़ी ही असानी से हो गया तो इसलिए मैंने आपको सबसे पहले जितनी मी कनवर्जन आपकी स्क्रीन के उपर आपको दिखाई थी ताकि आपको वो सारी आपकी निगा में आ जाए ताकि आपको कोस्टन करने में कोई भी दिकत ना आए मेरी आपसे ये सबसे बड़ी सला ये है कि आप जो भी आपको मैंने कनवर्जन दिखाई थी आपकी स्क्रीन के उपर और वो आपको उतार ले, किसी पेज़ पर उतार ले, यहां उसको बार-बार देखें, ताकि आपके mind में वो set हो जाए, जैसे ही आपके सामने कोई भी percentage का question आए, जैसे माली जीए, इस question के अंदर आ गया, 6-2 बटा, 3% आए, तो आपके दिमाग के अंदर आना चीए, कि इसका मतलब है, वो एक बटा 15 निकालने की बात कर रहा है, ताकि आपको question जल्दी से कर पाए, यही इस भीन का करने का फाइदा है, तो चलिए, I hope आपको percentage का, यह शुरुवात्ती topic अच्छे से समी में आ गया होगा, आगे अपने जितने भी अभी next जो वीडियो आएगी, वो भी percentage के उपरी करेंगे, चलिए, आज के लिए इतना ही, खुश रहिए, अबाद रहिए, और channel को like कर दीजिए, share कर दीजिए, और subscribe कर दीजिए, जै हिंद, जै भारत!